बातें जाननी और कहनी इसलिए जरूरी है क्योंकि वित्त मंत्री विदेश के दौरे पर हैं। अब या तो वो अनभिज्ञ हैं, या तो उनको पता नहीं है, या वो जानबूझकर झूठ बोल रही हैं, और दोनों ही सूरतों में बड़ी शर्म की बात है। उनके झूठ का पर्दाफाश करूं इससे पहले यह बता देती हूं कि सरकार के नुमाइंदे, सरकार की वित्त मंत्री, सरकार के तमाम लोग क्या-क्या बोल रहे हैं। घटती हुई ग्रोथ रेट पर आरबीआई ने माना कि एक थर्ड स्टॉर्म है, ये एक तीसरा तूफान है कोविड, यूक्रेन रशिया की वॉर के बाद जिस रिसेशन को हम स्टेयर कर रहे हैं। चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर उन्होंने भी माना चैलेंजेस बहुत बड़े हैं, लेकिन वित्त मंत्री कहती है absolutely no reason to worry, सब कुछ जी बहुत चंगा सी है, बस प्याज लहसुन मत खाइए, बाकी सब चंगा है। आगे आपको इसलिए बताना जरूरी है क्योंकि सरकार के कुछ नुमाइंदे, कुछ मंत्री, कुछ प्रवक्ता, कुछ नेता और कुछ चरण चुंबक पत्रकार इसको फास्टेस्ट ग्रोथ इकोनॉमी अभी भी बताने पर आमादा है। डूबते को तिनके का सहारा होता है। वैसे IMF के कल के डेटा में जहां पर ग्रोथ रेट को 7.4% से घटाकर 6.8% किया गया है, सरकार के नुमाइंदे और चरण चुंबक आपको अभी भी समझाएंगे कि ये फास्टेस्ट रेट ऑफ ग्रोथ है भाई। चाइना तो 4.4% पे कर रहा है, अमेरिका 1% पे कर रहा है, हम तो 56 इंच की छाती लेकर 6.8% पे ग्रो कर रहे हैं। अब या तो वो इतने महामूर्ख हैं कि वो इकोनॉमी की ई बराबर समझ नहीं रखते हैं, या बेचारों के व्हाट्सएप में जो आ जाता है वो खर्रा चलाने लगते हैं। हमारी इकोनॉमी का साइज 5 नहीं 3 ट्रिलियन डॉलर है। चाइना की इकोनॉमी का साइज 17.5 से 18 ट्रिलियन डॉलर के बीच में है और यूएस की इकोनॉमी का साइज 21 ट्रिलियन डॉलर के बीच में है। तो 21 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी अगर 1% पे बढ़ेगी और उ-, 17 से 18 ट्रिलियन डॉलर के बीच की इकोनॉमी अगर 4.5% पे बढ़ेगी, वो हमसे फिर भी ज्यादा बढ़ेगी क्योंकि हमारा जीडीपी का अनुमानित साइज 3 ट्रिलियन डॉलर है। तो 3 ट्रिलियन डॉलर पे आप उछलते रहिए, कूदते रहिए, 6%, आपसे जो 7.5 गुना ज्यादा बड़ी इकोनॉमी है वो भी बढ़ रही है, जो आपसे 8 गुना ज्यादा इकोनॉमी है वो भी बढ़ रही है। और आप लोगों को भ्रमित करने के लिए यह समझाते रहिए कि हम तो भाई फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है। नो, You are not the fastest growing economy because आपकी चीजें, आपकी असलियत में अंतर है, आपकी इकोनॉमी का साइज छोटा है। आप यहां से छलांग यहां तक की लगाइएगा, लेकिन जो वो यहां पर है वो छलांग आपसे और ऊंची लगा रहा है। और इस फास्टेस्ट तथाकथित ग्रोथ रेट में हो क्या रहा है? बेरोजगारी बढ़ रही है, रुपया गिर रहा है, महंगाई है, आय घट रही है। तो ये फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी का जो तगमा है, ये लेकर जाइएगा कहां? Where will you wear this badge of honor? Because this badge of honor amounts to nothing. It amounts to absolute zero. आज सरकार एक और बात कहती है। एक बात तो यह कि इन्होंने भ्रमित करने के लिए कहा कि हम फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है, जिसका पर्दाफाश हमने किया। दूसरी एक और बात कहते हैं कि ऐसा है, सब कुछ वैश्विक है, हम क्या कर सकते हैं। तो अगर हाथी बांध के खड़े होना था आपको, तो आप सरकार में क्यों हैं? आइए बैठिए विपक्ष में, हम आपको दिखाते हैं करके। क्या ये कोई सरकार कह सकती है, क्या कोई सरकार इस आपदा के वक्त में अपने हाथ खड़े कर सकती है ये कहकर कि हम क्या कर सकते हैं, ये तो एक्सटर्नल शॉक है। किसी भी सरकार की जिम्मेदारी होती है कि एक्सटर्नल शॉक और आंतरिक समस्याओं का समाधान करके इकोनॉमी को सुचारू रूप से चलाइए। हमने तो 2013 में टेपर टैंट्रम के दौरान नहीं कहा था ये वैश्विक कारण है। हाँ, था वैश्विक कारण, लेकिन आपको चुना इसलिए गया था कि आप समाधान ढूंढिए, और हमने समाधान ढूंढा। हम रुपए को चौवन पे छोड़ के गए इनके लिए। हमने तो 2008 के global recession, one of the biggest recessions after the Great Depression of the 1930s, हमने तो पलट कर नहीं कहा कि वैश्विक कारण है। फास्टेस्ट रेट ऑफ ग्रोथ करी, लोगों की जेब में पैसा डाला, कंजम्पशन को जारी रखा और इकोनॉमी को संभाले रखा, और इसीलिए यूपीए के 10 सालों के दौरान फास्टेस्ट रेट ऑफ ग्रोथ हुई। तो यह कह देना कि वैश्विक कारण है, हम क्या कर सकते हैं, ये जिम्मेदारी से मुंह मोड़ना, जिम्मेदारी से भागना और हाथ खड़े करना है। अब समस्या यह है कि सरकार के सामने दिक्कतें कितनी हैं। सरकार के सामने मूल रूप से इस समय चार बड़ी दिक्कतें हैं, एक्चुअली पांच, और मैं जो सबसे बड़ी दिक्कत है पहले उसी का जिक्र कर देती हूं। सरकार के सामने सबसे बड़ी दिक्कत है आंख पर पट्टी और मुंह पे जो दही जमा रखी है सरकार ने। आप आंख पर पट्टी बांध लीजिए और कहिए तो जगत बना ही नहीं है। आपके आंख पर पट्टी बांधने से जो देश समस्याओं से जूझ रहा है, जो इकोनॉमी का बंटाधार हो रहा है, वो होना बंद नहीं हो जाएगा। आपके आंख पर पट्टी बांध लेने से आपको बताया जाएगा wake up and smell the coffee, because that is what you suppose to do. सरकार यह समझ नहीं रही है कि लगातार ग्रोथ गिर रही है और ग्रोथ का जो आरबीआई का तीसरी तिमाही और चौथी तिमाही का अनुमान है वो और भी भयावह है।
तमाम एजेंसीज के अकॉर्डिंग ग्रोथ की दर 4.6 से 5 परसेंट के बीच में होने वाली है तीसरी और चौथी तिमाही में, और यह कोई जबानी जमा खर्च नहीं है। अगर नॉमिनल रेट ऑफ ग्रोथ 12 परसेंट है और इन्फ्लेशन आपका 7 परसेंट रह रहा है तो किस तरह से आपकी ग्रोथ 6.8 परसेंट होगी? Real rate of growth is nominal minus inflation. किस तरह से होगी ये समझा दीजिए आप। पहली समस्या सरकार की अकर्मण्यता झुठलाने की है, दूसरी समस्या ग्रोथ की है, तीसरी समस्या महंगे दामों की है। आज भी कच्चे तेल का दाम 116 डॉलर से गिरकर इक्यानबे बानबे के बीच में चल रहा है, लेकिन हम जी दाम कम नहीं करेंगे। और लालच कैसा कि सारा पैसा कमाया जाएगा सेस के जरिए, जिससे कि राज्यों के साथ साझा ना करना पड़े। उससे बड़ी समस्या रुपए के टूटने की। रुपया जिस तरह से टूट रहा है उससे इन्फ्लेशन और बढ़ेगा, समस्याएं और बढ़ेंगी। बयासी के पार रुपया, तिरासी, तिरासी के बाद चौरासी, दशक लगा, शतक लगाने की तैयारी modi जी पूरी तरह से कर रहे हैं। और करंट अकाउंट डेफिसिट, जानकारों की सुनिए तो करंट अकाउंट डेफिसिट 3.4 परसेंट पे है। पहले छह महीने का आंकड़ा उठाकर देख लीजिए, इंपोर्ट्स में जबरदस्त बढ़ोतरी है, एक्सपोर्ट्स में जबरदस्त कमी आई है, और यह इसलिए हो रहा है क्योंकि गोल्ड इंपोर्ट्स बेतहाशा बढ़ रहे हैं। सरकार उसके बारे में क्या कर रही है मुझे नहीं पता, लेकिन अपना वक्तव्य बंद करने से पहले मैं एक चीज का जिक्र जरूर करना चाहती हूं। निर्मला सीतारमन जी हमारी वित्त मंत्री अमेरिका में हैं। थोड़ी देर पहले ब्रुकिंग्स इंस्टीट्यूशन में उन्होंने एक इंटरैक्शन किया और वहां पर उन्होंने एक वक्तव्य दिया। निर्मला जी का कहना है कि किसानों का डीएपी, किसानों की खाद के दाम भारत में नहीं बढ़ाए गए हैं। निर्मला जी अनभिज्ञ हैं या जानबूझकर झूठ बोल रही हैं, ये उनकी अंतरात्मा बता सकती है। लेकिन डीएपी के दाम इसी साल अप्रैल में 1200 से 1300 किए गए हैं और यूरिया की हर बोरी 50 किलो से घटाकर 45 किलो की कर दी गई है। दाम वही लग रहे हैं, इसका मतलब दाम बढ़े हैं। तो बिना पलक झपकाए झूठ बोलना क्या होता है, ये निर्मला सीतारमन जी अच्छी तरह से प्रधानमंत्री modi जी से सीख चुकी हैं। प्रधानमंत्री 24 घंटे प्रचार में, 24 घंटे इलेक्शन में, 24 घंटे चैनलों पर अपनी कभी भक्ति दिखाने में, कभी विक्टिम बनने में अपना समय व्यर्थ कर रहे हैं। लेकिन इस देश का क्या हाल हो रहा है वो आपको एजेंसीज एक के बाद एक बताती जा रही हैं। तीन परसेंट ग्रोथ हुई है पिछले तीन साल में, अगर वास्तविक आंकड़ा देखकर चलिए तो। तो चाहे IMF हो, वर्ल्ड बैंक हो, मूडीज हो, फिच हो, एडीबी हो, इनके पीछे आप ईडी लगा दीजिए, इनके पीछे आप एक सीबीआई केस लगा दीजिए, ये इंटरनेशनल साजिश बता दीजिए, लेकिन असलियत यह है कि आपके झूठ का बार-बार पर्दाफाश होता है। आप बार-बार खड़े होकर भ्रमित करने की बातें करते हैं, भ्रामक बातें करते हैं। तो या तो आपकी कमी, समझदारी में कमी है, या जानबूझकर भ्रमित किया जाता है। इसके हम इशू उठा रहे हैं क्योंकि ये हमारा कर्तव्य है इशू उठना। ये बिल्कुल पॉलिटिकल इशू है। आप दूर दराज के इलाकों में जाके लोगों से मिलिए। राहुल जी जो भारत जोड़ो यात्रा में चल रहे हैं और जो लोग उनसे मिलने आते हैं वो दो ही बात करते हैं, महंगाई की और बेरोजगारी की। तीसरी कोई बात नहीं है। तीसरी बात सरकार यहां से चलाती है कि मुद्दे भटकते रहें, कुछ ऐसा कह दो कि सब लोग उसकी तरफ आकर्षित हो जाएं, कुछ ऐसे विवादित बयान दे दो कि कोई महंगाई बेरोजगारी की बात करना करे। यह बहुत बड़ा पॉलिटिकल इशू है और इसका भी आपको पता चलेगा आने वाले वक्त में जब चुनाव आएंगे। आपको लगता है कि ये पॉलिटिकल इशू नहीं है क्योंकि शायद हम लोग दिल्ली में बैठकर हम लोग को लगता है सरकार की बातें हम लोग ज्यादा सुनते हैं। हर गांव, हर देहात, हर कस्बे, हर शहर में लोग बेरोजगारी और महंगाई से बहुत परेशान हैं। बार बार राहुल गांधी जी से जो लोग भारत जोड़ो यात्रा में मिल रहे हैं, और हमारी यात्रा का एक मुख्य बिंदु भी है कि हम इन दो मुद्दों से हटकर बात नहीं करेंगे। लोग इस बारे में बहुत जिक्र करते हैं, बार बार चर्चा करते हैं।